हे हाय फ्रेंड्स, मेरे साथ है इरशाद सर और इरशाद सर एसएपी कंसल्टेंट है और मैं इरशाद सर का पास्ट स्टूडेंट रह चुका हूँ। मैंने 2020 में एसएपी सीखी थी सर से और सर को आज मैंने स्पेशली इनवाइट किया है अपने इस चैनल पे, इस प्लेटफॉर्म पे। सो सर से मैं कुछ क्वेश्चंस पूछने वाला हूँ। ये क्वेश्चंस आपके लिए इंपॉर्टेंट है मेरे से ज़्यादा, तो प्लीज़ वीडियो को कंप्लीट जरूर देखिएगा। सर सबसे फर्स्ट क्वेश्चन है, बहुत सारे स्टूडेंट्स अपने रिज्यूम में एसएपी को ऐड कर लेते हैं और उनको उस लेवल की लर्निंग नहीं होती जिसकी वजह से बाद में उनको बहुत प्रॉब्लम्स आते हैं और जॉब क्विट कर देते हैं। तो आपका क्या पॉइंट ऑफ व्यू इस टॉपिक के ऊपर?
बिल्कुल रोहन, मैं ये कहना चाहूँगा कि जो लोग अपने अपने सीवी में वो उसको मेंशन कर देते हैं, बाद में उनको बहुत सारे चैलेंजेस होते हैं। वो ये सोचते हैं कि मैं वहाँ जाऊँगा, मुझे ट्रेनिंग दी जाएगी या जॉब पे मुझे दी जाएगी, बट ऐसा नहीं हो पाता। कहीं भी किसी भी कंपनी में फुल फ्लैश ट्रेनिंग नहीं होती, जिसके वजह से क्या होता है कि जब भी हमें कोई लाइव प्रोजेक्ट मिलता है तो लाइव प्रोजेक्ट में डायरेक्टली हमें क्लाइंट से कंसर्न करना होता है। और क्लाइंट से कंसर्न करने के बाद हमें जब नॉलेज नहीं होता ना, जो सामने वाला जो क्लाइंट होता है वो जाहिर सी बात है सीईओ होंगे या फिर काफ़ी एक्सपीरियंस वाले होते हैं, उनके क्वेरीज को हम नहीं रिप्लाई कर पाते हैं और बाद में हमारा क्या होता है, वो भी मोटिवेट होने लगते हैं और साथ ही साथ क्या होता है कि हम उससे क्विट कर जाते हैं, तो जॉब में हम सर्वाइव नहीं कर पाते। तो ट्रेनिंग बहुत जरूरी है एसएपी में जाने से पहले, ठीक है। हम अच्छा होगा कि हम पहले ट्रेनिंग ले लें, then उसके बाद कहीं हम ट्राई करें ताकि हम इजीली सर्वाइव.
मैं आपको भी यही बताना चाहूँगा, आप दुनिया के किसी भी बड़ी कंपनी में चले जाओ, आपको तीन महीने चार महीने की ट्रेनिंग कोई नहीं देने वाला। मैंने खुद भी एसेंचर में काम किया था और स्टार्टिंग फेज में मुझे कोई ट्रेनिंग नहीं दी गई थी, बस प्रोजेक्ट में ऑनबोर्ड किया गया था और मैंने चीज़ें ऑलरेडी पहले से सर से सीख रखी थी, इसलिए मुझे सर्वाइव करने में प्रॉब्लम नहीं हुआ। तो इसलिए आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। दूसरा सर सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये रहता है स्टूडेंट्स का कि एसएपी एज ए कैरियर वो क्या देखते हैं आने वाले टाइम में, एसएपी का फ्यूचर कितना ब्राइट है आपके according?
As per my according SAP का फ्यूचर ब्राइट है, ठीक है, काफ़ी ब्राइट है, क्योंकि अभी अगर मैं बात करूँ तो टॉप द मोस्ट ईआरपी है वो एसएपी, और एसएपी के डिफरेंट डिफरेंट प्रोडक्ट्स आ रहे हैं। पहले क्या था कि एसएपी जो था कि केवल बड़ी कंपनियों के लिए कैप्चर होता था क्योंकि कॉस्टली होने की वजह से, बट ऐसे ही अभी एसएपी पब्लिक आ चुका है, एसएपी क्लाउड आ चुका है, तो अब इसमें क्या है कि middle class of the company जो भी है वो भी इनका टारगेट है। और ज़्यादातर कंपनीज क्या कर रही हैं कि वो मिडिल क्लास वाले ज़्यादातर वो है कि वो एसएपी पे जा रही हैं, क्योंकि एसएपी में मॉड्यूल्स बहुत है, यानी एक अकेला ईआरपी जो है वो मेरी पूरी कंपनी को संभाल सकता है। अगर मेरे पास एसएपी है तो मुझे किसी दूसरे और तीसरे एसएपी की जरूरत, किसी ईआरपी की जरूरत ही नहीं। तो आने वाला समय बिल्कुल ब्राइट है और अभी इसके टक्कर में कोई नहीं है और अपॉर्चुनिटीज ही अपॉर्चुनिटीज है अभी मार्केट।
तो अगर आप एसएपी सीखना चाहते हो तो आप इरशाद सर को आप कनेक्ट कर सकते हो। वीडियो पे ऑलरेडी आपको फ़ोन नंबर दिया गया है, इस फ़ोन नंबर पे आप रीच आउट करो और अपना future bright and. Hey hi friends, मेरे साथ है इरशाद।